दूसरा हम लोग जो कर रहे हैं वो हमारे जितने भी पुराने क्लाइंट्स है जैसे बंबय में हमारे 45 बैच है टाइगर के 45 बैच है इनो अंत्रपिन गुरुकुल के कुछ 25 बैच है फांडेशन गुरुकुल के कुछ 5-6 बैच है एडवांस गुरुकुल के तो इसी तरह से राजकोर्ट में 30 बैच है 20 बैच सूरत में 8 बैच उदर केरला में कालिकट में है तो ऐसे सब जगे पे हमारे बैच खतम हुए है बैच है तो हम लोगों ने यह डिसाइड किया कि सभी कस्टमर्स को फोन करेंगे और हम फोन करके पूछेंगे आप वह डेवलप्मेंट डॉकेट जो आपको सिखाया था पहले सेशन में जैसे आपको लोगों का मेचौरेटी आइडेटिफाय करना है वह आपने किया कि नहीं अब वह आदमी ने गुरुकुल के 8 साल पहले उसको याद दिलाना है अब भी लॉक्टाउन में बैठा तो उसको वापिस विजट कराया फिर अगला दिन फोन कर दिया दो दिन के बाद फोन कर दिया कि आपने इनो डेलीगेशन जो आपको सिखाया था चार टाइप के जैलीगेशन वह आपने डेलीगेशन जो नॉन डेवनिय जनेरेटिंग कामों में आ गये हैं तो वो आदमी को याद दिला दिया तो जो पुराने क्लाइंट है उसको फोन कर दिया बुले सर विजन लॉंच आपने करना है तो एक काम करो जैसे ही आप लॉक्डाउन खतम हो जागा तो पहला चीज आप करना विजन लॉंच करना क्यो आपको सिखाय तो आपने किया कि नहीं तो वो याद दिलाओ पुराने कस्टमर्स को यह कर रहे हैं लोग तो फिर हम लोग बोल रहे हैं कि भाई सर आपको आपको जो प्रजा करमा सैकल या जिसको बहुत है टैलेंट फैक्टरी जो आट स्टेब आपको सिखाय थे करने का और परफॉर्मेंस एवैलियोशन कैसे करने का रिवार्ड रेक्निशन कैसे करने का इंगेजमेंट कैसे करने का रिटेंशन कैसे करने जो आपको सिखाय था वाप वो बुक को जरा वापिस पढ़िए तो सभी को वापिस सभी बुक्स पढ़ाने के लिए लगा कम से कम उनका इंप्लिमेंटेशन फिर से शुरू हो जाएगा हो सकता है कि उनको एक एक स्टेंडेट रिव्यूज चाहिए हो बोलते खाली मेरा रिव्यूज एक्स्ट्रा कर दीजिए आप मेरे को री गुरुकुल नहीं करना कोई बात नहीं सर वो भी कर लेंगे क्योंकि एन लॉम जो होता डेली ऑपॉर्शनिटी मल्टिप्लिकेशन मीटिंग वह आपने शुरू किया कि नहीं फिर बीड़ली वाई डे बीड़ली एफ डे विट फ्रेंड फैमिली विट यॉर्सेल वह सब देस के बारे में प्लानिंग करने के लिए भी हम फोन पर बात कर सकते हैं क हम लोग अपने पुराने कस्टमर के साथ कनेक्ट कर रहें क्योंकि हो सकता है कि कुछ लोग अपसेट है दुनिया से कुछ नाराज है कुछ लॉस्ट फील कर रहे हैं कुछ घवरा गये हैं कुछ हमसे भी नाराज हो सकते हैं यह लगता है कि अगर उसका रिव्यू जबाने म वो रिव्यूर ने अच्छा नहीं किया तो आज हमारे पास दूसरे रिव्यूर है तो हम हो सकता है कि रिव्यू में हम रिविजिट कर ले वे तो यह भी एक बात हो सकती है सबी को हम बोलेंगे की फांडेशन गुरुकुल आपने किया था बुक्स पढ़ लो आपने एडवांस गुरुकुल किया था इसका बुक पढ़ लो तो यह बूक पढ़के जो रेकंडल करने कीरण क्ने का हको और अभी निल्सेख यह हों लोग सोने ही न्या चीज़ किया जिसका नाम है फटा फट रिविईव के मारायी होता था ग्लाइग का रिवीव यह nella ट्रेणर साफ में ट्रेन कर क्यूंकि हमारा प्रोग्रम जो साल बर का10 साल का क्लास में ट्रेनर लेता है फिर दो मेने के बाद एक सेशन होता है फिर दो मेने के बाद एक दिन होता है तो उसके बीच में जो दो मेना होता उसमें रिव्यूर आता था तो हमने क्या कि वह अभी रिव्यूर जो है वह इनम दो घंटा डाई गंटा कभी देड़ घंटा बैठ सब आपने वो किया कि नहीं अच्छा अभी आप यह करो अभी आप डेवल्पेंट बना अभी आप इना विजन की ऊपर काम कीजिए अभी आप इना इसकी आप आप पर काम कीजिए अभी आप 10-point business generation plan आप एडवांस गुरुकुल मैं आप 10-point business generation plan बनाए अभी प्राइशन प्लान बनाए अभी आप न eff eff काम कीजी अभी आप ञेँन स्ट्रीज मनेजमेंट में दों मी अभी आपने strategy management में आप बंढम की जे पेस्ट इस बनाए काम कीजिए पाइफ और सुना Currently किस तीजिए आप एक हम कीजिए इनूं यह इनूं ट्रांस्वर्मेशन शीट बनाएं तो इस तरह से आप लीडर्शिप लीडर्शिप डैवलपमेंट में आपने यह चीखा तो आप आइडेंटिफाइख कीजिए कि आपका सेकेड लाइडर कौन होगा पीपल और पीपल मेन करने का बात कर लिया जो बड़ी मीटिंग होता था पहले कस्टमर्स लोग साथ में एक ग्रूप में 40 जन है भी हमारे ग्रूप में तो राजकोड में सो जन है कोई इनों सो जन का बैच है तो हम लोगों ने उसको चोटी-चोटी ग्रूप में उसको डिवाइड कर दिया इसके लिए हम लोग ने काम चालू कर दिया इनो शौट प्रोग्राम सभी लॉंच कर रहे है झाल झाल